दिया जाते हैं और डांक तूलाइट ज़णा बिल्कम बनाते हैं तो उसकी संलाइट कैसे आती और प्रडक्त को हम कैसे रंडरिंग करेंगे फिक्सका 3D फ्रीडियो में बताने वाले जो भी नए लोग देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना जिस और वीडियो प्लीज एंड तक देखते रहें बहुत इंट्रस्टिंग होने वाला है वीडियो और यहां पर मैं सबसे पहले क्या कर रही हूं लाइट तू डार्क जा लिए पैंसिल को हम लाइट टोन से डार्क टोन की तरफ जाएंगे यह दिखिए मैंने लाइट टोन कर लि लाइट से डार्क की और वैल्यू दिखाऊंगी शेडिंग भी बोलते हैं इसको वैल्यू प्लते मैंने ग्रिट बना लिया है अब भी अंडेंड इंच की बना कि इसमें डिफ्रेंस दे सकते हैं कि हम कैसे रेंडर करेंगे लाइट टो डार्क कैसे टोन आएगा तो यह ग्र टोन के लिए मैं प्रैशर कम दे रही हो और डाक टोन के लिए प्रैशर जादा दूंगी तो फंटीनिव डार्क होता जाएगा तो इसी तरह आप प्रैक्टिस कर सकते हो लाइट तो डार्क ऐसे टोन्स देने हैं हमें तो यह ग्रिड में मैंने यह दिखाया हुआ है सेम ऐसे ही कलर में भी होता है कि वेल्यू दिखानी होती है कि कहां पर डाक टोन आ रहा है कहां पर लाइट टोन आ रहा है पैंसिल में भी होता है कि जब भी हम लाइक पोट्रेट या फिर कोई भी प्रोड़क डिजाइन करते हैं इस ते लाइफ करते हैं या फिर लैंस के प कंटिन्यू ऐसे प्रेक्टिस कर सकते हूं कंटिन्यू देखते रहे हैं वीडियो मैंने अनली वनी पैंसल यूज किया हुआ है मैं अग कंटिन्यू करती जा रही हूं औरती वीडियो में बड़ सबसावार से परां यूज कर रह झांगे एव यह तक बया है में बडाऊ मीड़ीओ शेडिंग वार शेडिंग में तो वह दिफ्रेंस समझ में आता है कि कैसे करना है यह सब आपकी हाथ की पर टेबंट करेगा अब जब अपने हाथ को ज्यादा प्रेसराइज करोगे तो हम लाइट होगा और थोड़ा कम लाइटली चलाओगे तो लाइट टोन साइगा तो वह भी है पैंसिल के बारे में भी म कितने रुपए की आती है और किस प्रांड की है एजिली आपको स्टोर वगएरा में ऑनलाइन भी अवेलेविल रहती है तो यह सारी इंफोर्मेशन में आपको नेक्स वीडियो में दूंगी और इस वीडियो को आप कंटीनी दिखती रहिए आगे भी बहुत अच्छा होने वाला है जो भी नए लोग देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना कि कैसे लगा आपको वीडियो यह देखिए एक ग्रिट दिख रही है आपको लाइट टू डाक आप में डाक टू लाइट कर रही हूं कि डाक टू लाइट कैसे हम लेकर भी लाइगे प्राइए निक het झाल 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 आपको बताऊंगी कि sun का reflection कैसे product पर पढ़ रहा है light tone कहां पर आएगा dark tone कहां पर आएगा तो इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगी मैं rendering करना start कर रही हूं drawing almost हो गई है dark tone कहा है highlight यहां पर रेंडरिंग करना start कर दूंगी light कर लिया है continue पर रेंडरिंग करते जाएंगे सबसे पहले क्या है sun अगर हमारा product पर रिफ्लेक्शन हो रहा है तो वहां पर light tone आएगा और जो back side है वहां पर सबसे dark tone आएगा तो मैं यहां पर क्या कर रही हूं कि यहां पर medium tone दे रही हूं जचाएंगे अब यहां पर मैं डाक tone दे रही हूं क्योंकि light reflection आएशा पड़ रहे है कि इस side हमारा reflection डाक आ रहा है तो मैं यहां पर dark tone दे रही हूं पर ज़्साइब पर पार आये है है यहां पे कंटिन कॉने घा तून रहेगा यहां मेडियम तून रहे गा वे किनो को गया है आप के अब आलगी समझ में यह रहा होगा आपको की लाइट टोन कहां तो इसका रिफ्लेक्षन पीछे आएगा तो इसका रिफ्लेक्शन पीछे आएगा तो फिर दन थोड़ा थोड़ा लाइट होती जाती है शैडो थांकि फॉर वाचिंग प्लीज चैनल को लाइक अच्छाइब करना